आज का ये वीडियो क्लास टेंथ के बच्चों के लिए होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास दसवीं का, कक्षा दसवीं का सामाजिक विज्ञान का सैंपल पेपर और हिंदी में देखने वाले हम कि आपका पेपर कैसा आया था, क्या पैटर्न होने वाले आपके पेपर का जो आपके बोर्ड में आएंगे। ठीक है, मेन आपका जो सेकंड टर्म है उसमें आएगा। तो ये इंग्लिश में आता है सैंपल पेपर, जिसे हमने हिंदी में किया है। अगर आपको अगर हिंदी में लेना हो तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ मैं हिंदी में जो है ट्रांसलेट करके इसको जो है आ, लिख लिख के जो है हमने ट्रांसलेट किया है, सबको बनाया है, फिर आपको जो है हिंदी में प्रोवाइड करवा रहे हैं, क्योंकि सीबीएसई जो है इंग्लिश मीडियम ही देता है, लेकिन काफ़ी जो बच्चे होते हैं वो सैंपल पेपर को इसलिए नहीं देखते क्योंकि वो इंग्लिश मीडियम में होता है, लेकिन आपको यहाँ हिंदी मीडियम में मिल जाएगा। तो यहाँ पे बात करने वाले सब सब्जेक्ट है आपका सामाजिक विज्ञान, कोड आपका ये है। आपका जो पेपर होने वाला है वो होने वाला है चालीस नंबर का, आ, समय आपको दो घंटे मिलेंगे और इसके कुछ सामान्य निर्देश है। ठीक है, यहाँ पे आपको सामान्य निर्देश दिख रहा होगा, जिसमें पहला कहा गया है कि ये प्रश्न पत्र जो है सेक्शन वाइज डिवाइड है, जिसमें आपके section A B C D और ई है। सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। खंड ए, अब आपको जो है सेक्शन ए के बारे में बता दिया है, फिर section B C D E, ठीक है, सबके बारे में बता दिया गया है। जैसे सेक्शन ए में पहले बताया इन्होंने कि एक से पाँच तक के जो भी प्रश्न होंगे वो जो है दो अंक के प्रश्न है और इनका आंसर देना आपको चालीस शब्दों में। तो ये याद रखना आपका सेक्शन ए में पाँच क्वेश्चन है आपके, एक से लेके पाँच तक, ठीक है, एक से पाँच तक क्वेश्चन है जो दो अंक के है। सेक्शन बी की बात करें, यहाँ पे सेक्शन बी है आपका, तो यहाँ पे छः से लेके आठ तक ये क्वेश्चन है, जिसमें से प्रत्येक के अंक जो है तीन नंबर का आपका ये प्रश्न होगा। अगला जो है आपका सेक्शन सी, ये नौवां और दसवां क्वेश्चन है इसमें, और जिनमें प्रत्येक के अंक पाँच अंक के हैं, पाँच अंक के ये प्रश्न होंगे। और शब्दों की सीमा तो सब में बता रखी है कितनी आपको लिखनी है। सेक्शन डी है, इसमें आपका ग्यारह और बारहवां प्रश्न आएगा सेक्शन डी में, जो स्रोत आधारित प्रश्न होंगे, जिसे आपको कह सकते हो कि पैसेज टाइप का आपको पढ़ के लिखना है। और आगे जो है आपका सेक्शन ई आता है, जिसमें आपको बताया गया है कि जो प्रश्न संख्या तेरह है वो क्या है, नक्शा वाला आपको करना है। यहाँ पे नक्शा आपको दिया रहेगा और दो भागों के साथ तीन अंक के है, ये इतिहास से एक तेरह पॉइंट एक है और भूगोल से तेरह पॉइंट दो है। ठीक है, ये दो अंक का है भूगोल वाला और इतिहास से एक अंक का है। तो ये आपका दिया गया है। बाकी आगे भी है जो आ, मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे आपने जान लिया कि सेक्शन जो वाइज है आपका डिवाइड है और सेक्शन ई तक है और सभी के आपने अंक भी जान लिए। अब देख लेते हैं आपके पेपर को। सबसे पहले सेक्शन ए देखते हैं, सेक्शन ए में क्या कहा गया है।
जैसे यहाँ सेक्शन ए है, हमने पढ़ा था सेक्शन ए में जो एक से पाँच तक क्वेश्चन होंगे वो दो अंक के होंगे। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि जो असहयोग आंदोलन था वह शहरों और कस्बों में कैसे फैला था। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, दो नंबर का है। और इसका आंसर की जो है मैं आपको जो है आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, लेकिन वो इंग्लिश मीडियम में मिलेगा। ठीक है, तो आप जो है ग्रुप में जुड़ जाएंगे तो वहाँ आपको जो है हिंदी मीडियम में जल्दी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। मैं आपको ये जो क्वेश्चन पेपर है ये तो आपको जैसी आप जो वीडियो आप देख रहे होंगे वहीं पे आप जा सकते हैं, वहाँ पे आपको जो है ये पेपर मिल जाएगा हिंदी में। बाकी आंसर की भी जो है हम ट्रांसलेट करके आपको प्रोवाइड करवा देंगे। यहाँ पे बात करते दूसरे क्वेश्चन की, पर्यटन को एक व्यापार क्यों माना जाता है? तो पर्यटन को एक व्यापार, पर्यटन मतलब क्या होता है, घूमना फिरना, आप एक आसान शब्दों में ये समझ लो। तो इसको एक व्यापार क्यों माना जाता है? तो आप सभी जानते होंगे पर्यटन होता है किसी व्यक्ति का किसी देश में, तो वो पर्यटन के साथ साथ अपने देश के जो आप कह सकते हो पैसा होता है, उसके देश में जो भी चलता है वो लेके आता है। तो जैसे ही हम व्यापार में यही जानते हैं कि हमें क्या है कि सामान लेना देना होता है, सामान जाएगा आएगा, तो इसमें भी वही है, व्यक्ति आ रहा है तो वो कुछ ना कुछ लेके आ रहा है। ठीक है, तो ये आप लिख सकते हो इसमें जो है पर्यटन एक व्यापार माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक दल और दो दलीय व्यवस्था में क्या अंतर होता है? तो एक दल व्यवस्था वो होती है, मैं आंसर कईयों के आंसर में आपको बता देता हूँ, क्योंकि आंसर की जो है अगर आपको बहुत देर भी हो जाए लेने में तो मैं आपको कोशिश करता हूँ कि मैं आपको आंसर बता दूँ। एक दल और दलीय व्यवस्था, दो दलीय व्यवस्था क्या होता है? जैसे एक दलीय व्यवस्था में क्या होता है, किसी एक पार्टी का शासन होता है। जैसे चीन में, चीन में क्या है, कम्युनिस्ट पार्टी है, तो उसी का सिर्फ शासन होता है। और दो दलीय व्यवस्था में क्या होता है, दो दलीय व्यवस्था में दो जो पार्टी होती है उनका शासन होता है, दो पार्टियों का शासन होता है, मतलब दो पार्टी चुनाव लड़ते हैं। ठीक है, लेकिन चीन में एक ही पार्टी का शासन है। तो दो दलीय और एक दलीय समझ आ गया। एक दलीय में ये होता है कि एक ही पार्टी का शासन होता है, दो दलीय में ये होता है दो पार्टियों का शासन होता है, दोनों चुनाव लड़ते हैं। जैसे अमेरिका में है, ठीक है, यहाँ पर जो है दो दलीय व्यवस्था है अमेरिका में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका चौथा। चौथा कहा गया है कि भारतीय रिजर्व बैंक की भूमिका का उल्लेख करिए। तो भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है, इसकी आपको भूमिका का उल्लेख करना है। तो ये हमारे देश की जो है RBI, reserve bank of India, ठीक है, इसकी आप जिसे आर आरबीआई के नाम से जाना जाता है, ये सब आप पढ़े होंगे। और इसके बारे में आप क्या है कि बहुत सारी चीज़ें जो है करते हैं, इनके काम के बारे में थोड़ा उल्लेख कर दीजिए कि आरबीआई जो है ऋण जो है, ऋण के जो कामकाज होते हैं उसके ऊपर निगरानी रखता है। कोई अगर यही है, लोन वोन लेना हो या बहुत सारे इसके काम होते हैं, ठीक है। आप एक दो नंबर का है, आपको डाल सकते हैं इसमें। पांचवा क्वेश्चन है, ये आपको तालिका टाइप की दे दी गई है और इसमें जो है आपके प्रश्न जो पूछे गए वो नीचे पूछे गए हैं, ठीक है। तो इसे देखते हैं हम प्रश्नों को, क्या कहा गया है प्रश्नों में। क्वेश्चन नंबर आपका पांचवे का पहला है, ठीक है। तो 2015 और 16 और 2019-20 के आंकड़ों की तुलना करें और 2019-20 में स्टील के उत्पादन में कमी का कोई एक कारण बताना है। तो यहाँ पे आप इसे देखोगे, जो आपका ये तालिका दी हुई है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या है, ईयर मतलब साल आएगा, प्रोडक्शन मतलब आएगा उत्पादन, ठीक है। इतना तो आप समझते ही हो कि ये होगा। आ, हम्म, तो आप समझ गए। अब यहाँ पे देखते हैं, इन्होंने बोला है क्वेश्चन में कि 2015 और 16 और 2019-20, ठीक है। तो 2015 और 16 देखते हैं तो यहाँ पे क्या है, 106.60 है, ठीक है। तो और 19-20 की देखें तो 19-20 सबसे नीचे है आपका, 102.62 है आपका। तो इसमें क्या उत्पादन में गिरावट हो गई है, यानी पहले 106 थी पॉइंट सिक्सटी थी, अभी क्या है 102.62 हो गया, यानी आप कह सकते हो लगभग फोर पॉइंट जो जीरो टू है इसकी कमी हो गई है, ठीक है। इतनी की इनकी कमी हो गई है, चार आप मान लीजिए, ठीक है, चार मान लेते तो इतने की कमी हो गई है। तो इसमें कोई कारण बताना है आपको उत्पादन की कमी का। तो देखिए उत्पादन की कमी का कोई एक कारण क्या होता है, आ, जैसे मतलब बहुत सारी चीज़ें आप इसमें लिख सकते हो जो हमें 19-20 में जो हमें गिरावट देखी गई है उसके कई सारे कारण हो सकते हैं। उच्च लागत हो सकती है, ठीक है, आ, जो है आ, बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो जिसमें आप प्रॉब्लम्स डाल सकते हो इसमें, या तो प्रॉब्लम आ गई होंगी कई सारी, ठीक है, या तो ऊर्जा नहीं मिल पाई होगी सही समय पे, माल नहीं मिल पाया होगा, कई सारी चीज़ें जो है आ सकती है जिसके अंदर एक कारण आप डाल सकते हो। 5.2 का मैंने जो है इसकी कोई बुक वुक नहीं पढ़ी है, इसलिए आंसर में आपको जो है अपने जो मैंने जो भी पढ़ा है अपनी जो भी एक होता है ना कि अपनी तरफ से आप इसका आंसर क्या बता सकते हो, तो मैं वो बता दे रहा हूँ, बाकी आपको बुक भी पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर आपका 5.2 है, ये भी पांचवा ही क्वेश्चन है और इसमें दो क्वेश्चन दिए गए थे, तो पहला हमने कर लिया, दूसरा देखते स्टील के उत्पादन और खपत को देश के विकास का सूचकांक क्यों माना जाता है। तो देखिए बहुत जो है स्टील जो है आप कह सकते हो बहुत बहुत चीज़ों में यूज़ होता है स्टील, और स्टील जो है आ, मतलब आप कह सकते हो जो भी मशीनें बनती है वो क्या है, किसके ऊपर डिपेंड है, स्टील के ऊपर। तो एक तरह से जो है देश की जो पूरी मशीनरी व्यवस्था कह सकते हो या जो मशीन वशीन होते हैं वो किसके ऊपर टिकी है, तो वो स्टील पे टिकी है। तो इसको तो हम जो है मानेंगे ही जो हमारे जो विकास का सूचकांक है उसमें।
सेक्शन ए आपका ऐसे ही खत्म हो जाता है। फिर सेक्शन बी आता है, जहाँ पे आपसे जो है सेक्शन बी में कितने क्वेश्चन पूछे गए, एक आपका छठा क्वेश्चन है, ठीक है, सातवां है, आठवां है। तो ये तीन क्वेश्चन पूछे गए सेक्शन बी में। अधिकांश छठा क्वेश्चन ऐसा पूछा गया है कि अधिकांश ग्रामीण परिवार अभी भी ऋण के औपचारिक अनौपचारिक स्रोतों पर निर्भर है, निर्भर क्यों है समझाइए। तो अभी भी पूछा गया है कि अभी भी क्या है, अधिकांश ग्रामीण जो व्यक्ति है वो अनौपचारिक स्रोतों पर क्यों निर्भर है ऋण के, ठीक है। तो बहुत आप डाल सकते हो यहाँ पर जो है ये आप जो है पढ़ के डाल सकते हो अनौपचारिक स्रोतों पर। ये आप देख सकते होंगे कि गांव में क्या होता है, जो हम लोन लेते हैं, ऋण उसी को कहते हैं लोन। तो वहाँ पर क्या है कि अनौपचारिक स्रोतों का मतलब है वो बैंक वैंक से ना लेकर आ, किसी व्यक्ति से ले लेते हैं, जहाँ पे वो ब्याज व्याज मतलब जो एक अनौपचारिक तरीका होता है, ठीक है। औपचारिक तो ये आप बैंक से लोन ले सकते हो, ठीक है, लेकिन अनौपचारिक है किसी आप व्यक्ति से ले लेते हो जहाँ पे आप दस बीस हज़ार एक लाख जितना भी लोन लेते हो। स्रोतों पर निर्भर क्यों है पूछा गया है, वो उनसे ही क्यों लेते, बैंक वैंक से क्यों नहीं लेते लोन। तो देखिए आप जानते होंगे यहाँ कहाँ गांव में इतनी ज़्यादा जो है बैंकिंग व्यवस्था आप कह सकते हो बहुत कम होती है, होते भी है तो बहुत दूर दूर होते और दूर पास भी हो जाते उन्हें नॉलेज नहीं होती है। तो बहुत सारी चीज़ें जो है इसमें आप डाल सकते हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसी का अथवा दिया गया है, या तो आप ये कर सकते हैं या तो ये कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको सेक्शन बी में छठे में अथवा देखने को मिलेगा। और ये जो पेपर मैं आपको करा रहा हूँ सेम पेपर का पैटर्न आएगा आपके एग्जाम में, ना कि पूरा पेपर ऐसा आएगा। पैटर्न मतलब क्वेश्चन नंबर छठा है तो क्वेश्चन नंबर छठा होगा, उसके अथवे भी होंगे, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन बदल सकते हैं, क्वेश्चन आ भी सकता है, ऐसा नहीं है कि पूरा पेपर आएगा, इसमें से कुछ क्वेश्चन आ भी सकते हैं एग्जाम में। तो आपको सैंपल पेपर तो जरूरी होता है कि इसको आप सॉल्व करें, अच्छे से पढ़े, ठीक है, क्योंकि यही आपका पेपर का भी पैटर्न होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या कहा गया है, स्वयं सहायता समूह ऋण लेने वालों को संपार्श्विक की कमी की समस्या को दूर करने में किस प्रकार सहायता करते हैं समझाइए। तो ये आप डाल सकते हो ये क्वेश्चन, ठीक है। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मैं, सैंपल पेपर आपको बता रहा हूँ, बाकी आंसर की तो मैं आपको प्रोवाइड करवा ही दूंगा। अगला क्वेश्चन है आपका छठ सातवां क्वेश्चन, ठीक है, सातवां और आठवां क्वेश्चन बचता है इसमें सेक्शन बी में। सातवें में कहा गया कि आदिवासी किसानों ने महात्मा गांधी के संदेश और स्वराज के विचार को दूसरे तरीके से व्याख्यायित किया और असहयोग आंदोलन में अलग अलग तरह से जो है भाग लिया। कथन का औचित्य सिद्ध कीजिए, ठीक है, आपको इसके बारे में बता देना है। और क्वेश्चन नंबर आठवां है, एक लोकतांत्रिक देश में राजनीतिक दलों की क्या भूमिका होती है, ठीक है, परी-, परीक्षण कीजिए, राजनीतिक दल किस प्रकार महत्वपूर्ण होते हैं लोकतंत्र में, ऐसी क्वेश्चन है, घुमा फिरा के आपको पूछ लेते हैं। अब सेक्शन सी पे आते तो सेक्शन सी पे आपके जो है दो क्वेश्चन होते हैं, एक नौवा एक दसवां, लेकिन इसमें दोनों में आपको अथवा देखने को मिलेगा। तो नौवे क्वेश्चन में आप ये कर सकते हैं या तो ये कर सकते हैं। नौवा क्वेश्चन पढ़ते हैं एक बार फिर देखते हैं।
क्वेश्चन नोवा जो सेक्शन सी है आपका, उसका क्वेश्चन नोवा है आपका कि लोकतंत्र की, लोकतंत्र का अपना समर्थन उत्पन्न करने की क्षमता स्वयं एक परिणाम है जिसे अनदेखा नहीं किया जा सकता। उदाहरण के साथ कथन का समर्थन करें। अगर ये आपको क्वेश्चन मुश्किल लगता है तो इसे आप छोड़ के ये भी कर सकते, अथवा दे रखा है कोई एक करना है आपको। तो दूसरा पढ़ते, दक्षिण एशिया में लोकतंत्र के विचार का भारी समर्थन है, उचित उदाहरण सहित कथन की पुष्टि कीजिए। तो ये आप कर सकते हैं, ये थोड़ा इजी है। ये क्वेश्चन जो है मैं अंक नहीं बता रहा हूँ आपके क्वेश्चन को कि कौन सा नंबर कितने अंक का है, लेकिन मैंने आपको पहले ही बता दिया सामान्य निर्देश में कौन से क्वेश्चन से लेके कौन से क्वेश्चन तक आपके कितने नंबर का है। ये नौवा दसवां आपके पाँच नंबर का है, ठीक है, जिसमें से आपको सेक्शन सी में टोटल दो क्वेश्चन करने हैं आपको, या तो नौवे में से आप ये कर सकते हैं पहला या दूसरा, ठीक है। और ये आपने जान लिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं दसवां। आंसर मैं आपको आंसर की प्रोवाइड करवा दूंगा, तो वहाँ आप इजीली अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। क्वेश्चन नंबर दसवां है, वैश्वीकरण की प्रक्रिया को प्रोत्साहित करने में सूचना प्रौद्योगिकी की भूमिका का जो है परीक्षण करना है आपको। वैश्वीकरण की प्रक्रिया को प्रोत्साहित करने में सूचना प्रौद्योगिकी की भूमिका परीक्षण कीजिए। मतलब वैश्वीकरण जो है अच्छा हो सके, उनको कैसे जो है प्रौद्योगिकी, जो सूचना प्रौद्योगिकी है उसकी भूमिका रही है, ठीक है। और इसी में अथवा आ जाता है आपका, या तो ये करिए दसवें का ये, या तो ये करना है। भारत और उसके लोगों पर वैश्वीकरण के प्रभाव का आकलन करें। तो वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ता है, आ, संस्कृति के ऊपर जो है आप कह सकते हो बहुत सारे जो है प्रभाव पड़ते हैं, जिसमें हम खान पान, जैसे आप आजकल आ, मतलब जो भी खाते हो पिज़्ज़ा बर्गर, ये हमारे देश में थोड़ी ना था, ये दूसरे देश में था, लेकिन ये क्या है, वैश्वीकरण है, खान पान में बदलाव, ये आप कह सकते हो। सेक्शन डी पे आते तो यहाँ पे आपके दो जो है अपठित गद्यांश बोल सकते हो या, ठीक है, इसको आपको पढ़ के जो है उत्तर देना होता है। तो यहाँ पे आपसे जो है इससे जो आपको ये दे दिया है पैसेज, अब इससे रिलेटेड आपको जो है यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है, तीन क्वेश्चन पूछे गए और जो चार नंबर के हैं यहाँ पे, जैसे गांधी जी अहिंसा को सर्वोच्च धर्म क्यों मानते थे, इसी में आपको जो हिंट मिल जाता है, आंसर भी मिल जाता है। तो आप इसे, इसे एक बार पूरा पढ़ोगे, ठीक है, इसे एक बार पूरा पूरा पढ़ना आप, और फिर जो है इसे हल करना, ये आप आ, समझ जाओगे अगर आपने चैप्टर पढ़ा है तो। दूसरा क्वेश्चन है, गांधीवादी सत्याग्रह को उनके दर्शन में विश्वास रखने वाले लोगों ने कैसे लिया, ठीक है, ये भी एक नंबर का है। और अगला लास्ट क्वेश्चन है इसका, गांधीवादी सत्याग्रह को अन्याय का विरोध करने का एक नया तरीका क्यों माना गया, ये दो नंबर का क्वेश्चन है। तो आपको इन्हीं को पढ़ के और आपने अगर चैप्टर पढ़ा होगा तो वहाँ से आपको जो है आंसर मिल जाएगा, वहाँ से भी और यहाँ से हिंट मिल जाता है।
क्वेश्चन बारहवां है, ये भी वैसा ही है, आपको इसको पढ़ना है और पढ़ने के बाद जो है इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं जो कि नीचे है। तो प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है आपका, भारतीय डाक जो नेटवर्क है उसकी भूमिका आपका आपको परीक्षण करना है, ठीक है। भारतीय जो डाक नेटवर्क है उसकी भूमिका का परीक्षण कीजिए। अगला जो है भा जन संचार और व्यक्तित्व संचार के बीच अंतर स्पष्ट करना है और एक राष्ट्र के लिए संचार के महत्व का विश्लेषण करें, कितना महत्वपूर्ण होता है किसी राष्ट्र के लिए संचार, तो ये आपसे पूछा गया है। फिर सेक्शन ई आते हैं। सेक्शन ई में आपको जो है मैप वाले जो क्वेश्चन है दिए गए हैं, ठीक है, आपको उसे पढ़ के आंसर देना है। जैसे यहाँ पे जो है क्वेश्चन नंबर तेरह है, तेरह पॉइंट एक है तेरहवें का, कि भारत के राजनीतिक मानचित्र में दी गई जो रूपरेखा है निम्नलिखित जानकारी की सहायता से जो है चिन्हित करना है, उसके पास चिन्हित रेखा पर उसका सही नाम लिखना है। तो ए बोला गया है, तो वह स्थान जहाँ हिंसा के कारण असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया गया था। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ ये रहा आपका मैप और वह स्थान का नाम आपको लिखना है यहाँ पे ए, ठीक है, यहाँ पे ए आपको दिख रहा होगा, तो इसका नाम लिखना है। फिर आगे है आपका, आगे अगला जो क्वेश्चन है आपका तेरह पॉइंट दो, भारत के उसी दिए गए मानचित्र पर जो है आपको बताना है कि निम्नलिखित का पता लगाना है आपको। एक तो एक है आपका नाम रूप थर्मल प्लांट और दूसरा इसमें से आपको एक करना है, या तो ये करिए या तो ये करिए, ठीक है। या
गया मतलब अथवा है। तो ये आपने देख लिया वह स्थान जहाँ पर हिंसा के कारण जो है ऐसे।
आंदोलन को बंद कर दिया गया था, तेरह पॉइंट एक का ये ए है, ठीक है। फिर तेरह पॉइंट दो है, ऐसा दिया गया है। जैसे यहाँ पर जो है चोरा चोरी जो है यूपी में हो गया था, यहाँ पे इसका आंसर आप चोरा चोरी डालेंगे। और तेरह पॉइंट दो है भारत के उसी दिए गए मानचित्र पर, यानी इसी मानचित्र पर आपको करना है। एक तो नाम रूप थर्मल जो प्लांट है वो कहाँ है, और नोएडा सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, ठीक है, आपको दो में से एक करना है। फिर लास्ट है आपका राजा सांसी यानी श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये आपको बताना है। तो टोटल जो है आपके ये मैप के ये क्वेश्चन थे। I hope कि आपको समझ आ गया होगा। आंसर जो है आपको जो मैं आंसर की प्रोवाइड करवा दूंगा, जब बता दूंगा कौन सी चीज़ कहाँ पर है, ठीक है। और मैप है यहाँ पे, तो आपको ऐसे मैं निशान लगा दूँ और बता दूँ, ऐसे आसान नहीं होता है। मतलब एक मैप जो है आपको दिखना चाहिए अच्छे तरीके से, तब इसको फिल कर सकते हैं। बाकी नीचे भी आप देखोगे तो ये ऐप जो बच्चे दृष्टिबाधित होते हैं, मतलब जिनकी आंखें कमज़ोर होती है, ठीक है, उनके लिए होता है। जो दृष्टिबाधित छात्र होते हैं उनके लिए होता है। यहाँ पे जो है इनके मैप की जगह जो है, ये भी मैप का ही क्वेश्चन है, लेकिन इनसे जो है थोड़ा इजी पूछ लिया जाता है, लेकिन मेनली बच्चों को जो है ये करना होता है।
तो ये था आपका जो है आ, सामाजिक विज्ञान का सैंपल पेपर। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। और बच्चों इस सैंपल पेपर को अच्छे से जो है आपको एक बार कॉपी में लिख लेना है, फिर उसका आंसर ढूंढना है और आंसर को भी लिखना है, ठीक है, तभी आप जो है अच्छे नंबर ला पाओगे एग्ज़ाम में। तो यही था आज का वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इसका जो मैं ये आपको जो पीडीएफ है ये मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में अगर जुड़ना है आपको तो नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, ठीक है, वहाँ से आप जो है टेलीग्राम पहुँच सकते हो, वहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से भी नहीं पहुँच पाते आप तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, उसका भी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो मैं इंस्टाग्राम पे ही आपको प्रोवाइड करवा दूंगा ये हिंदी में, ठीक है। तो यही था आज का वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलता हूँ आपसे अगली और अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद।